तो यहाँ पे एक लाख पाँच हज़ार की महिंद्रा जेन्युइन एसेसरीज इंस्टॉल करी गई है, वो भी बोलेरो के top end B six optional variant में। एंड उसका हम प्राइस भी डिस्कस करेंगे walk around review के साथ। तो ये बी सिक्स ऑप्शनल आप टॉप एंड मॉडल अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं और ऑन रोड प्राइस भी चेक कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। 1.5 डीजल के साथ ये ऑफर करा गया है। तो यहाँ पे बोलेरो आपको मिल जाती है बी फोर, बी सिक्स और बी सिक्स ऑप्शनल वेरिएंट में। और यहाँ पे आपको मिल जाते हैं दो वाइपर वॉशर्स। और यहाँ पे आपको मिल जाते हैं clear lens halogen headlamps with static bending headlamp function जो कि इसी टॉप एंड ट्रिम में मिल जाता है। ये है फ्रंट ग्रिल और यह है फ्रंट फॉग लैम्प जो कि इस वेरिएंट में ऑफर करे गए हैं और काफ़ी बढ़िया भी विजिबिलिटी देते हैं। और यह फ्रंट बम्पर एड ऑन जो कि एसेसरी है, काफ़ी बढ़िया लुक ऐड करता है एंड काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर बन जाती है गाड़ी। प्राइस भी आप चेक कर सकते हैं। तो अगर बात करें यहाँ पे सेल की तो इसकी एवरेज मंथली सेल है सात हज़ार से आठ हज़ार यूनिट्स पर मंथ। यहाँ पे आपको वारंटी मिल जाती है तीन साल और एक लाख किलोमीटर। और ये आपको मिल जाती है basically rear wheel drive vehicle. और फ्रंट में आपको मिल जाती है डिस्क ब्रेक और रियर में यहाँ पे दी गई है ड्रम ब्रेक्स। और इसका कर्व वेट यहाँ पे आपको मिल जाता है वन सिक्स वन फाइव के जी यानी सोलह सौ पंद्रह किलो। यहाँ पे आप देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन के आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वाइट दिए गए हैं। प्राइस चेक कर सकते हैं। ब्रिजस्टोन के आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको सस्पेंशन फ्रंट में दिया गया I F S coil spring, rear में दिया गया rigid coil spring and wheel arch cladding आपको मिल जाती है। और ये आप ग्रे स्ट्रिप चेक कर सकते हैं, एंड तक एक्सटेंड होती है। यहाँ पे टर्न इंडिकेटर, यहाँ पे आपको मिल जाते हैं body graphics काफ़ी बढ़िया। और यहाँ पे पूरा ड्रेनेज सिस्टम दिया गया for water. O R V Ms आपको मिल जाते हैं बॉडी कलर्ड, बेस दिया गया ब्लैक कलर में। एक्सटीरियर डोर हैंडल्स को आप क्रोम फिनिश करवा सकते हैं। और यह है रूफ रेल्स और काफ़ी ज़्यादा आपको बड़ी यहाँ पे विंडोज़ मिल जाती हैं। और यहाँ पे दिए गए तीन कलर ऑप्शन जो है lake side brown, mist silver और डायमंड white colour जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। और अगर बात करें इस एसयूवी की डायमेंशन की तो लेंथ है three double nine five M M, sub four metre आपको ये एसयूवी मिल जाती है। विड्थ है one seven four five M M, height है one eight eight zero M M, wheel base two six eight zero M M, ground clearance one eighty M M. साथ में यहाँ पे डी वेंट आप चेक कर सकते हैं, इसको भी आप मॉडिफाई करवा सकते हैं क्रोम फिनिश के साथ। टर्निंग सर्कल है यहाँ पे five point eight metres. Fuel tank आपको काफ़ी बड़ा दिया गया है यहाँ पे जो है सिक्सटी लीटर्स का। और ये आप रियर प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। और पहली बारी बोलेरो यहाँ पे भारत में लॉन्च हुई थी सन दो हज़ार में।
ये आप थर्ड जनरेशन बोलेरो देख रहे हैं जिसकी भी यहाँ पे असेंबली होती है नासिक प्लांट में और हरिद्वार प्लांट में। यहाँ पे आपको मिल जाता है स्पॉइलर जिसकी कॉस्ट आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे वाइपर भी ऑफर करा गया है। टेल गेट माउंटेड आपको मिल जाता है स्पेयर टायर और यहाँ पे आपको मिल जाते हैं halogen टेल लैम्प्स। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं पार्किंग सेंसर्स और जो यहाँ पे आपको लाइसेंस प्लेट यानी नंबर प्लेट पर लाइट दी गई है वो आपको मिल जाती है हेलोजन में, दो लाइट्स दी गई हैं। यहाँ पे आपको बोलेरो बी सिक्स की ब्रांडिंग और कुछ इस तरह यहाँ पे आप बूट को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है, साथ में ये है साइड फेसिंग सीट्स और मैट भी यहाँ पे इंस्टॉल करा गया है जिसकी कॉस्ट आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे other manual and other essential kit tool kit दी गई, काफ़ी ज़्यादा बिग साइज़ की विंडोज़ आपको मिल जाती है। और यहाँ पे अगर आप दोनों सीट को फोल्ड कर दें तो आपको बूट स्पेस मिल जाता है सिक्स नाइन्टी लीटर्स का। और इंजन स्पेसिफिकेशन और इंटीरियर फीचर्स से पहले हम यहाँ पे बात करें यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स के बारे में। टॉप एंड ट्रिम के तो यहाँ पे ऑफर करा गया है ड्राइवर एयरबैग एंड यहाँ पे दो एयरबैग्स आपको मिल जाएंगे अगस्त से, साथ में A B S, engine immobiliser, electric power steering, साथ में यहाँ पे आपको मिल जाता है rear parking sensors, front seat belt reminder, co driver occupant detection system, साथ में यहाँ पे को सेंट्रल लॉकिंग मिल जाती है, कीलेस एंट्री यहाँ पे ऑफर करी गई है एंड आपको यहाँ पे फ्रंट में fog lamps भी मिल जाते हैं। तो ये सारे आपको यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स ऑफर करे गए हैं। तो फाइनली यहाँ पे हम बात करेंगे यहाँ पे इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में, कौन सा यहाँ पे इंजन ऑफर करा गया, क्या वो पावर और टॉर्क डिलीवर करता है। और यहाँ से हुड ओपन होगा यानी कि बोनट। तो यहाँ पे देखेंगे तो काफ़ी बड़े यहाँ पे साउंड डेंटिंग मटेरियल्स का यूज़ करा गया है ताकि इंजन की नॉइस को मिनिमाइज कर सकें। तो यहाँ पे बेसिकली अवेलेबल है 1.5 litre B S six three cylinder M Hawk 75 diesel engine, rear wheel drive आपको मिल जाती है, 75 बी एच पी की पावर और 210 एन एम का टॉर्क। सिर्फ ये आपको मिल जाता है 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ। और इसमें आपको माइक्रो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी भी दी गई है जो कि माइलेज को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर देती है। इंजन स्टार्ट स्टॉप फंक्शन आपको मिल जाता है और क्लेम्ड आपको यहाँ पे बी एस सिक्स माइलेज दी गई है sixteen point seven K M P L. इससे पहले हम इंटीरियर फीचर्स की बात करें, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कंप्लीट एसेसरीज लिस्ट। तो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 1,05,000 की एसेसरीज इंस्टॉल करी गई है, थोड़ी बहुत हमने और भी आपके साथ डिस्कस करी है। तो अब चेक कर लेते हैं यहाँ पे इंटीरियर में क्या क्या ऑफर करा गया है।
तो यहाँ पे आपको दो ऐसी कीज मिल जाती है, तीन स्विचेस दिए गए हैं एंड की रिंग आपको यहाँ पे मिल जाता है इल्यूमिनेटेड। यहाँ पे आपको मिल जाती है वुडन फिनिश एसी वेंट्स के पास। ये है इंजन स्टार्ट स्टॉप फंक्शन और मैनुअल हेडलैम्प लेवलर। तो कुछ ऐसे आपको यहाँ पे इंटीरियर्स मिल जाते हैं और यहाँ पे मैट्स इंस्टॉल्ड है। कॉस्ट आप अगेन चेक कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। ब्लैक कलर की कारपेटिंग, यहाँ से ओपन कर सकते हैं हुड को। इंजन स्पेसिफिकेशन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये है साइड फुट स्टेप और कुछ ऐसा आपको मिल जाता है फ्रंट डोर। काफ़ी ज़्यादा आपको बड़ी विंडोज़ दी गई है। यहाँ पे आर्म रेस्ट, कुछ स्टोरेज स्पेस आपको मिल जाता है। ये है inside door handle black finish में एंड रूफ आप चेक कर सकते हैं। और यह है फ्रंट सीट्स के लुक आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट, काफ़ी ज़्यादा ये वाइड आपको मिल जाती हैं सीट्स। और यहाँ पे आपको मिल जाता है काफ़ी बढ़िया स्टोरेज स्पेस, तो बॉटल यहाँ पे भी रख सकते हैं। और यह है all four power window controls and सारे power windows आपको मिल जाती है विद बैकलिट इल्यूमिनेशन। यह है पार्किंग लीवर टिप, दो आपको मिल जाते हैं cup holders with anti skid mat. यह है फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स, उसके आपको आगे मिल जाता है थोड़ा बहुत स्टोरेज स्पेस। और यह है ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, उसमें भी आपको मिल जाती है इल्यूमिनेशन। और यहाँ पे आपको मिल जाता है थ्री स्पीड का manual AC with heater, best in class ही आपको फ्लो मिल जाता है यहाँ पे। यहाँ पे music system दिया गया है, एफएम रेडियो को ये सपोर्ट करता है, साथ में यूएसबी। और यहाँ पे कंप्लीट आपको वुडन फिनिश देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है for easy in and out. यहाँ पे कुछ और स्टोरेज स्पेस और यह है ग्लव बॉक्स, काफ़ी ज़्यादा डिसेंट साइज का दिया गया है। रिमोट कंट्रोल आपको मिल जाता है यहाँ पे music system के लिए। और ये आप स्टीयरिंग व्हील के लुक चेक कर सकते हैं। एक्सीलेंट एक ग्रिप ऑफर करता है, एयर ब्रेक की ब्रांडिंग मिल जाती है, फिक्स्ड यूनिट दिया गया है, वाइपर और हेडलैम्प कंट्रोल, साथ में फॉग लैम्प कंट्रोल्स। यह है digital instrument cluster, यहाँ पे डिजिटल लाइव स्पीड डिस्प्ले होती है और काफ़ी सारी और भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन यहाँ पे डिस्प्ले होती है, जैसे कि average fuel consumption, gear shift indicator, साथ में distance travel, door ajar indicator and यहाँ पे आपको डिजिटल क्लॉक मिल जाती है एंड डिस्टेंस टू एम्प्टी। और यह है ड्राइवर साइड सनवाइजर, काफ़ी बिग साइज के ओ आर वी एम्स दिए गए हैं। और यह है एडजस्टेबल I R V M और को ड्राइवर साइड सनवाइजर पे वैनिटी मिरर। सेंटर में आपको काफ़ी ज़्यादा ब्राइट मिल जाता है कैबिन लैम्प। रियर सीट्स में भी आप चेक कर लेते हैं यहाँ पे क्या क्या features ऑफर करे गए हैं।
तो ये है रियर डोर, चाइल्ड सेफ्टी आपको डोर लॉक्स मिल जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा बिग साइज़ की विंडोज़ दी गई हैं, पावर विंडो, और ये है मैटिंग। रियर सीट्स में आपको मिल जाते हैं एडजस्टेबल हेडरेस्ट और सेंटर में आर्मरेस्ट दी गई है। काफ़ी बढ़िया पोजीशन पे प्लेस्ड है, लेकिन यहाँ पे आपको कप होल्डर्स नहीं मिलते। और सीट बैक पॉकेट मिल जाती है आपको दोनों ही साइड। एंड यहाँ पे आप व्यू चेक कर सकते हैं जब आप यहाँ पे रियर सीट पे बैठेंगे। काफ़ी बड़ी आपको हेडरूम एंड लेग रूम मिल जाता है। और यहाँ पे ग्रैब हैंडल और यहाँ पे एक और ग्रैब हैंडल, साथ में कुछ और स्टोरेज स्पेस जो कि हम ऑलरेडी शो कर चुके हैं। ये आप चेक कर सकते हैं डैशबोर्ड का व्यू। तो आप बोलेरो का कौन सा वेरिएंट लेने का प्लान कर रहे हैं, उन कौन कौन सी एसेसरीज इंस्टॉल करेंगे, ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में।